नमस्कार कक्षा आठ एक्सरसाइस दो पॉइंट पांच आज हम इसे शुरू करने जा रहे हैं कोशन वन से निम्न रेखिक समिकरनों को हल कीजिए बच्चो इसमें हमें ये रेखिक समिकरने दी हुई हैं हमें इसे हल करना है और बच्चो हमेशा याद रखेगा कभी भी कोई भी रैखिक समीकरन हल करने का मतलब सिर्फ इतना ही होता है कि हमें उसमें दिये गए चर चर का मतलब x, y, z, a, b, c जो भी दिया हो उसका माल निकालना होता है कि वह किसके बराबर है जैसा कि आप इस स्वाल में देख पा रहे हैं कि हमें x दिया हुआ है तो हमें समी करन का हल का मतलब सिर्फ इतना है कि हमें x की value निकालने कि x कितना होगा तो आइए हम इसे शुरू करते हैं हमारे पास है x बटा 2 माइनस 1 बटा 5 बराबर x बटा 3 प्लस 1 बटा 4 हमें इसे हल करना है सबसे पहला काम हम यह करेंगे कि x वाली रकमें एक तरफ ले जाएंगे बिना x वाली रकमें दूसरे तरफ जैसे कि यहाँ पर x बटा 2 है यह बीच में बराबर का निशान है यह x बटा 3 वाली रकम x वाली रकम है x बटा 3 इसे उधर ले जाएंगे इसके साथ अभी कोई निशान नहीं है, इसका में तो यहाँ प्लस है, जब यह बराबर का निशान क्लॉस करके उधर जाएगी, तो यह हो जाएगा माइनस, तो यह बन जाएगा X बटा 3 माइनस का, एक बटा 4 दाइने हाथ पर, राइट साइट पर, इकल डू के राइट साइ बराबर एक बटा 4 प्लस, एक बटा 4 प्लस एक बटा 5, आएए इसे हल करते हैं, हल करने का तरीका क्या है बच्चो, इनके जो हरे हैं उनका लगुत्तम ले लो, दो और तीन, इन दोनों का जो लगुत्तम आएगा, देखे लगुत्तम, दो कोमा तीन, दो के पहाड़े में दो एकम दो, तीन को ऐसे ही उतार लेंगे, फिर तीन के पहाड़े में एक तो ऐसे ही उतार लेंगे और तीन, एकम तीन, है ना बच्चो, तो LCM जो है, वो किसके बराबर आएगा, इनके गुना के बराबर, दो गुना तीन, यह होता है, छे, इसका आर्थ यह है कि हमारे प कैसे, छे को दो से भाग करके आया, तीन, इस तीन को उपर एकस से गुना कर दिया तो, तीन गुना एकस, तीन एकस, ठीक है बच्चो, आगे है माइनस, तो माइनस का निशान, छे को नीचे वाले से भाग, उपर वाले से गुना, छे को तीन से भाग करके आया, दो, इस दो को उपर वाले X से गुना करा तो हमार पास आया 2X गुरापर इसी परकार से हम यहां करेंगे 4 और 5 इनका हम लगुत्तम लेंगे बच्चो तो आप लगुत्तम निकाल के देखेंगे तो इनका लगुत्तम आ जाएगा 20 चार पांजे 20 वैसे भी बतायता हूं कभी कोई ऐसे नंबर हो जो एक दूसरे के पहाड़े में ना आते हो या किसी भी और पहाड़े में ना आते हो एक पहाड़े में ना आते हो कोई ऐसा नंबर नहीं है जिसके बादे में 4 और 5 दोनों आते हैं तो जब ऐसे नंबर हो इनका लगुत्म क्या होगा इनको आपस में गुना करते हो जो 4, 5, 20 अब कैसे solve करना है इसको नीचे वाले से भाग, उपर वाले से गुना 20 को 4 से भाग करके आया पांच, इस 5 को जब उपर 1 से गुना किया तो 5 एकम 5 प्लस, 20 को जब 5 से गुना किया तो भाग किया सोरी, नीचे वाले से भाग, 20 को 5 से भाग किया 5, 4, 4, 20 को 5 से भाग करके आया, 4 इस 4 को उपर 1 से गुना कर दिया, 4 यह हमारे पास left और right side आ गई अब हम इसे आगे हल करेंगे 3x में से 2x निकाला 1x बटा, नीचे है 6, बराबर 5 प्लस, 4, 9, बटा, नीचे है 20 अगले step में क्या होगा x बराबर, 9, बटा, 20 6x के साथ भाग हो रहा है उधर जाएगा तो 6 उपर गुना हो जाएगा अब हम इसे यदि ये कटता है तो काटेंगे 2 के पहाड़े में देखिए 2 के पहाड़े में आएगा 2, 6 और 2 के पहाड़े में आएगा 2, 10, 20 अब ये किसी भी पहाड़े में आपस में नहीं कटते हैं कई बच्चे इस 3 को 9 से काट देते लेकिन याद रखना 9 गुना 3 है ये आपस में कट नहीं सकते 9 उपर 3 नीचे होता तो कर सकता था तो क्या करेंगे उपर वाली रकम उपर वाली से गुना कर देंगे 9 गुना 3 9 तिया होता है 27 बटा नीचे है 10 ठीक है बच्चो इसका अर्थ ये है कि हम जो इस कोशन में निकालने जा रहे है एक्स का मान वो जो एक्स का मान है वो हमारे पास आया है एक्स बराबर 27 बटा 10 ये आप अगली लाइन में लिख लिए एक्स बराबर 27 बटा 10 यही हमें इस कोशन में निकालना था यही इस रैकिक समिकरन का hal है x का माल निकालना था कभी भी बहने आपको गताया किसी भी रैकिक समिकरन का hal का मतलब है उसमें जो भी चर दी है x, y, z, a, b, c, z, 2, t जो भी है उसका माल निकालना ये चर एक्स में थी तो हमने x का माल निकाल दिया आशा करता हूं आपको ये वीडियो देखकर इस तरीके से रैखिक समीकरन को हल करना समझाया होगा रैखिक समीकरन क्या होती है जżyत्सक्राइब चरहनों और बराबर का भी निशान होना चाहिए उस ठीक है बच्चों तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो समझ आया होगा यदि आपको ये वीडियो समझ आया तो हमारे इस वीडियो को लाइक जरूर करना यूट्यूब पर क्योंकि आप लाइक करते हैं तो उससे हमें पता चलते हैं कि बच्चों को वीडियो समझ आ रहा है और हम उतनी ही मेनत से और वीडियो बनाते हैं धन्यवाद